हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel Rojgar with Ankur Sharma में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है ये आप लोगों ने देखा होगा लैपटॉप के चार्जर में या फिर प्रिंटर वगैरह में या स्कैनर में, ठीक है, और एमआरआई मशीन होगी आपकी, एक्सरे मशीन होगी, इन सब के अंदर आप लोगों ने ये एक कॉमन फीचर देखा होगा, जो ब्लैक कलर का एक बॉक्स लगा हुआ है ना, ब्लैक कलर का सिलेंडर लगा हुआ है, जिसको हम बोलते हैं फेराइट कोर या Ferrite Choke बोलते हैं, वैसे Ferrite Choke या फेराइट बीड। तो दोस्तों ये वीडियो जो हमारी होगी ये कम्प्लीटली इसी पे फोकस कर रही होगी कि इस चौक को हम क्यों लगाते हैं, क्या इसका यूज़ है, क्या इससे हमारे बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है, सारी चीज़ें हम इसमें वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोगों ने, मुझे लगता है कि सब लोगों ने इसके बारे में देखा हुआ होगा पहले से भी कि आपके सभी के जो भी Laptop Charger होते हैं उसमें तो सबसे पहले यही देखने के लिए आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। लैपटॉप के चार्जर में ये कंपलसरी है, और क्यों कंपलसरी है अभी मैं आपको बता भी दूंगा इसको, ठीक है, क्यों लगाया जाता है इसको, क्या फ़ायदा होता है। तो वीडियो को अगर देखो सबसे पहले सपोर्ट करना है आप लोगों को, थोड़ा सा सपोर्ट करिए, सब दोस्तों को अपने वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कराइए अपने दोस्तों से भी, जिन लोगों को इलेक्ट्रिकल की वीडियोस की ज़रूरत है, जो लोग इलेक्ट्रिकल फील्ड से जुड़े हुए हैं, सभी लोगों को ये वीडियो शेयर कीजिए। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग इस वीडियो को एक एक पॉइंट बड़े ध्यान से सुनना, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन इसमें मिलेगी बहुत ही यूज़फुल होगी। देखिए आप लोगों ने ये जो देखा होगा, ये जो चौक, इसका सबसे पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ अच्छे से लिख के, ठीक है। इसको बोलते हैं हम फेराइट, आप लोगों ने सुना होगा फेराइट, ठीक है, Ferrite Choke बोलते हैं या तो, या फिर फेराइट बीड बोलते हैं, ठीक है जी। नाम क्या है इसका, Ferrite Choke या फिर फेराइट बीड। ये सिलेंडर टाइप का दिखता है। तो दोस्तों इसका अब नाम तो हमने समझ लिया है कि Ferrite Choke बोलते हैं इसको या फेराइट बीड बोलते हैं। अब हम पॉइंट ये डिस्कस करते हैं कि इसको हम लगाते ही क्यों हैं, इसकी ऐसी क्या ज़रूरत है इसमें कि जिसके बिना काम नहीं चल पाता है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा जो भी हमारे इन्वायरमेंट में बहुत सारी टाइप्स ऑफ रेज, ठीक है, रेज बोल सकते हैं, जैसे कि इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा ना, तरंगें हमारे इन्वायरमेंट में अवेलेबल होती हैं। कहाँ से आती हैं तरंगें? ये तरंगें हमारी बहुत सारी चीज़ों से आती हैं, जैसे कि हमारे सिग्नल से आती हैं। सबसे ज़्यादा जो तरंगें आती हैं वो हमारे सिग्नल से आती हैं। अब सिग्नल क्या है, देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इनको हम बोलते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हमारी इलेक्ट्रिसिटी से भी आ सकती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हमारी सिग्नल जो कि हमारा टावर वगैरह से आता है उससे भी आ सकती हैं। तो दोस्तों इन सब में ऐसा क्या होता है, मतलब क्या बोलते हैं इसको, ये हम बोलते हैं एक तरह से फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ये सब जो है हमारी ये फ्रीक्वेंसी है एक तरह से, ठीक है जी, क्या है ये? फ्रीक्वेंसी है। अब यहाँ पे इसको हम बोल सकते हैं कि ये अगर फ्रीक्वेंसी है, सिग्नल हमारा जो है वो हमारा फ्लो कर रहा है, तो वो क्या प्रॉब्लम क्रिएट करता है। देखो जब भी कोई अदर फ्रीक्वेंसी, आप लोगों ने देखा होगा सुपर इम्पोजिशन, आपने पढ़ा होगा सुपर पोजिशन, तो सुपर पोजिशन में अगर मान लो ये हमारी एक वेव है जिसकी फ्रीक्वेंसी कुछ है, और अगर आप इस वेव के साथ एक और वेव को मिक्स कर देते हैं इस तरीके से, छोटी जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत हाई है, तो अब ये क्या करेगा, ये इसके साथ जो ऊपर वाली वेव है उसके साथ मिक्स होने की कोशिश करेगा, और इसमें एक क्या करेगा, यहाँ पे एक सुपर पोजिशन या सुपर इम्पोज होने की कोशिश करेगा। ठीक है, जब सिग्नल सुपर इम्पोज होगा तो ये इसके जो एक्चुअल वाली वेव फॉर्म है उसको ये डेविएट कर दे रहा है। ठीक है, एक्चुअल वाली वेव फॉर्म को ये क्रिएट यहाँ पे नहीं होने दे रहा है, और इससे क्या हो जाता है, यहाँ पे एक नॉइज़ क्रिएट हो जाती है। ठीक है जी, ये जो नॉइज़ क्रिएट हो रही है ये हमारे एक्चुअल वेव फॉर्म को बिगाड़ दे रही है, इसकी जगह हमारा कोई और वेव फॉर्म यहाँ पे हमें मिलने लगेगा। तो ये जो नॉइज़ वाला पंगा है, ये नॉइज़ वाले पंगे को ये रिमूव करता है। कैसे करता है वो देख लेते हैं अभी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको देखो, आपको जो येलो कलर में दिख रहा है ये आपकी नॉइज़ है, और ये जो आपको ब्लू कलर में दिख रहा है ये आपका एक्चुअल सिग्नल है। अब देखिए ये जो फेराइट को Ferrite Choke बोलते हैं या फिर फेराइट बीड है, ये मैंने आपको ओपन करके दिखाई है। इस बॉक्स को अगर आप सिलेंडर को ओपन करेंगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखता है या ऐसे दिखता है जैसे मैं आपको दिखाना यहाँ पे चाह रहा हूँ। ठीक है, ये इस तरीके से आपको दिखाई देगा अगर आप उसको ओपन करेंगे तो। अब इसके बाद दोस्तों अगर ओपन कर लिया है तो मान लीजिए ये आपका रखा हुआ है। ठीक है, अब आपका जो करंट है, देखिए करंट जो फ्लो करता है हमारा, वो अगर हमने यहाँ से मान लीजिए प्लग था हमारा, ठीक है जी, ये हमारा प्लग था। अब यहाँ पे आपने प्लग कनेक्ट किया तो इस तरीके से प्लग कनेक्ट हो गया। यहाँ से आपने क्या किया, यहाँ अपने लैपटॉप को आपने चार्ज करना शुरू कर दिया। ठीक है जी, ये आपने लैपटॉप को चार्ज करना शुरू किया। अब इसमें क्या होगा, यहाँ पे लैपटॉप को जब आप चार्ज करेंगे तो इसके अंदर करंट्स फ्लो होंगे, तो करंट ऐसे ऐसे जा रहा है। ठीक है, लेकिन अगर करंट के साथ कोई नॉइज़ भी इसके अंदर पहुँच जाती है लैपटॉप के अंदर, तो उससे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। वो प्रॉब्लम आप लोगों ने कभी-कभी फेस भी की होंगी। तो वो प्रॉब्लम क्या है, पहली प्रॉब्लम ये, मान लो कि ये Ferrite Choke काम नहीं कर रही है, तब इश्यूज आपको ये देखने के लिए मिलेंगे, आपका लैपटॉप का जो चार्जर है वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा तब। तो इस केस में आपको क्या इशू आएंगे, देखो एक इशू तो ये आएगा आपका कि भाई आपके जो डिस्प्ले है वो हो सकता है कि ब्लर हो जाए। ठीक है, डिस्प्ले आपकी ब्लर हो जाए, या फिर दूसरा क्या होगा, आपकी जो लैपटॉप है उसकी स्पीड कम हो जाए, स्पीड आपकी लैपटॉप की कम हो जाएगी। ठीक है, ये इशू आ सकता है। या फिर आपका अगर फ़ोन में कनेक्ट कर रहे हो आप, मान लो आपने लैपटॉप में चार्जर कनेक्ट किया और फ़ोन को एम इसके यूएसबी केबल के थ्रू लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया चार्जिंग के लिए, तो उस केस में क्या होगा, आपके मोबाइल की भी स्पीड कम हो जाएगी। और ये मैंने अनुभव किया हुआ है। ठीक है, ये वाला जो मैं बता रहा हूँ मोबाइल वाला, अगर आप यूएसबी कनेक्ट करते हो अपने लैपटॉप के अंदर और उसे चार्जिंग करते हो तो उस केस में आपके मोबाइल की स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है और हो सकता है कभी-कभी आपका मोबाइल माल फंक्शनिंग करने लगे। माल फंक्शनिंग मतलब कि वो अपनी मर्ज़ी से ऑपरेट करने लगता है, ठीक है। अगर आपका मोबाइल की स्ट्रेंथ बहुत अच्छी नहीं है, उसके अंदर फ़िल्टर बहुत अच्छा नहीं है, तो वो नॉइज़ के अकॉर्डिंग बिहेव करने लगता है, ठीक है जी। आप कुछ और बटन दबाओगे वो कुछ और बिहेव करेगा। आप मान लो आपका म्यूज़िक सुनने वाले पे ऑप्शन पे क्लिक किया, वो दूसरे कहीं क्लिक कर देगा। तो इस तरीके के इश्यूज़ जो हैं वो हमारे आने लगते हैं। अब इन इश्यूज़ को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करते हैं, ये लगाते हैं Ferrite Choke. अब ये करता क्या है बेसिकली, तो ये Ferrite Choke इस इमेज की हेल्प से आप समझ सकते हैं। अगर मैं आपको इसकी जगह पे, तो दोस्तों इस केस में आप लोग ये इमेज से देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप, ये जो नॉइज़ सिग्नल है और एक सिग्नल आपका एक्चुअल सिग्नल है। जो ब्लू कलर वाला है वो एक्चुअल सिग्नल है और जो नॉइज़ वाला है वो येलो कलर वाला सिग्नल है। तो यहाँ से आप क्या देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ से आप इतना देख पा रहे होंगे कि जो हमारा बीच में फेराइट कोर लगी हुई है, इसके ऊपर से इनपुट के जो I N लिखा हुआ है, I N मतलब इनपुट, आउट लिखा हुआ है बाद में, तो I N वाले जो प्लेस है यहाँ से आपका नॉइज़ और एक्चुअल सिग्नल दोनों जा रहे हैं। लेकिन जहाँ पे ये बीच में फेराइट कोर दिख रही है, उस फेराइट कोर से आगे आपका येलो वाला सिग्नल आपका ब्लैंक आउट हो जा रहा है, मतलब वहीं पे वो गायब हो जा रहा है। तो वो क्या कर रहा है, उसको नॉइज़ को एब्जॉर्ब कर ले रहा है in the form of heat, उसको डिसिपेट कर दे रहा है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको बेनिफिट क्या हो रहा है कि आपकी Noise Filter होके सिर्फ आपका एक्चुअल सिग्नल ही आगे पास हो रहा है, ठीक है। तो, तो इसका मतलब आप इस डायग्राम से यही समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो एक्चुअल सिग्नल है वो हमारा पास हो जाएगा और जो हमारा Noise Filter है, ठीक है, वो क्या करेगा, नॉइज़ वाले सिग्नल को हमारा एब्जॉर्ब करके हीट की फॉर्म में उसको डिसिपेट कर देगा। क्लियर हो आपको पॉइंट? तो यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, ये जो फेराइट कोर है ये हमारी नॉइज़ को एब्जॉर्ब कर रही है in the form of heat, ठीक है। तो इसको हम बेसिकली क्या बोल सकते हैं, दूसरा नाम, दूसरा नाम इसका हम बोल सकते हैं Noise Filter, ठीक है जी। एक तो Ferrite Choke बोल दिया, एक फेराइट बीड बोल दिया, और इसका एक्चुअल नाम जो हम बोल सकते हैं वो Noise Filter, या तो नाम बोल लो या काम बोल लो, इसका नाम और काम दोनों ही नॉइज़ को फिल्टर करना है, ठीक है। Noise Filter इसको हम बोल सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो में पसंद आया होगा I think. सबसे मेन चीज़ यहाँ पे कि हमारा क्या कॉन्सेप्ट है इसके पीछे, ठीक है। अगर ये चीज़ आपको क्लियरली समझ में आ गई है और पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके ये चीज़ बता देना कमेंट बॉक्स में। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी और वीडियोज़ हम बनाएं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ये भी बता सकते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या होना चाहिए। अदरवाइज़ हम अपनी मर्ज़ी से सारी वीडियोज़ आपको दे ही रहे हैं। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thank you for watching.